तो आज मैं आप लोग को बताने वाली हूँ कि आप अपने बाल नाचुरली खूपसूरत कैसे बना सकते हैं तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज के समय में बढ़ते धूप, धूल, प्रदूशन और नम हवाओ की वज़े से बाल रूखे, बेजान होकर तूटने और जड़ने लगते हैं कई लोग में तो बाल जड़ने की वज़े से आत्मविश्वात्स की कमी तक हो जाती हैं बालो को फिर से बढ़ाने के लिए लोग तरह तरह के शांपू, हेर ओल्स, प्रोड़क्ट्स अपनाते हैं जो की कई बार नुकसान भी पहुँचा सकते हैं ऐसे में चावल के पानी का घरेलोन उसका आपके बालो के लिए एक नया जीवन दे सकता है तो सबसे पहले किसी भी बर्तन में आपको पानी डालना है, मैं यहाँ पे ग्लास का यूज़ कर रही हूँ अब आपको इसमें चावल आड़ करना है आपको चावल पानी में करीबन चार से पांच घंटे रखने हैं, मैं यहाँ पे ओवरनाइट रख रही हूँ ओवर नाइट चावल को पानी में रखने के बाद हमें इसे मिक्स कर लेना है अब हमें इस पानी को एक स्प्रे बॉटल में छान लेना है यूज करते टाइम हमें बॉटल को अच्छे से एक बाद शेक कर लेना है उसके बाद हम अपने स्कैल्प में स्प्रे करेंगे चावल के पानी में धेर सारे विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं साथ ही फेरॉलिक एसिट की वज़े से या अंटि आक्सिजन्ट से भी भरपूर होता है चावल के पानी से बालों को धेर सारे पोशक तत्व मिल जाते हैं जिस वज़े से बालों की ग्रोथ बिना कोई केमिकल प्रोडक्ट यूज किये बिना बहतर हो जाती हैं इसमें मौझूद कार्वोहइड्रेट की वज़े से बाल मजबूत होते हैं इससे बालों में नाच्रल चमक परकरार रहती हैं बालों को जल्दी लंबा करने के लिए भी चावल का पानी बहुत ही फायदेमंद माना जाता है हफते में एक या दो बार आप इसे जरूर यूज करें और आपको क्लियर बेनिफिट देखने को मिलेगा बालों में अच्छे से स्प्रे करने के बाद जैसे हम ओइलिंग करते हैं वैसे एक से दो मिनिट हम मसाज कर लेंगे हमें अपने बालों पे इसे तीस मिनट तक रखना है उसके बाद हम शाम्पू कर लेंगे अगर आपको मेरे वीडियो फायदेमंद लगे तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों और रामनी के साथ शेयर करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में